दोस्तों स्वागत हैं आप सभी का एक बार फिर से आपके इस अपने यूट्यूब चैनल रजा इंटियर में और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि एक दिवान बैड है या एक सिंगल बैड वो किस तरी किसे बनाया जाता है पूरा प्रोस तो नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ ही साथ आने वाली सभी लटेस्ट वीडियो के नोडिकेशन के लिए बेल का एकन को भी दबा लीजिए तो चलिए दोस्तों विधाउट विडियो शूर कर लेत हों कि जो हमारा दिवान वैट जो तयार हूगा उसकी लंबाई और छोड़ाई कितनी होगी दोस्तों उसकी लंबाई होगी आपकी च्छे फुट और जो चोड़ाई होगी वो होगी दौस्तों तीन फूट ठीक है छे भाई तीन का हम ये दिवान बैट बनाने वाले हैं तो इस वीडियो को आप लाज तक देखते रहे हैं अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ जो हम इसकी उचाई रख रहे हैं आप देख सकते हैं जो निशान लगाया जा रहे हैं वो 16-16 इंच पर जो ह हमारा जो लबाई है वो तो मैं आपको बता दिया है जो बोड जितना आता है मतलब 6 फूट का आता है तो उतना ही हमें जो हो रखना है तो 6 वाई 3 का हमें क्योंकि बैट बनाना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से दोना तरफ निशान लगा करके और अगर आप बनवाना चाते हैं याई आप तो इसको आप किस तरीके से बनवा सकते हैं पूरी डिटिल आपको मिल जाएगी दोस्तों और किस तरीके से जैसा आप बने बनाई जो है वो बैड लेते हैं दिवान बैड जो हो बने बनाई लेते हैं प्लाइबोर से तयार हुए ह तो उससे पहले आपको जानकारी मिल जाए कि भाई किस तरीके से यह बनाए जाते हैं ठीक है तो अब यहां आप देख सकते हैं दोस्तों इनकी जो दोनों की साय कटिंग कर ली है अब कटिंग करने के बाद में जो हमारे मतलब एक तो जो हमारे छे भाई 16 इंच के हो गए ठीक है अब दूसरे एरिया में हमारे जो आएंगे वो आएंगे दोस्तों तीन वाई 16 इंच के यानि तीन फुट और उचाई उसकी हाईट जो है वो 16 इंच ठीक है तो उसकी जो है यहां पर आप देख सकते हैं तीन फुट पर अभी निशान लगाया है दोन इस वीडियो में आपको दिखा रहा हूं ठीक है दोस्तों बाकि कोई भी कमेंट आपका हो कोई सुझाव आपका हो तो कमेंट बोक्स में जरूर बताना ठीक है जो भाई काम करते हैं अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो वो पूछ सकते हैं कमेंट बोक्स में अपना कमेंट करके ठीक है बाकी मैं आपको एक चीज और बता जेता हूं दोस्तों ये मैं पूरा प्रोसेस आपको दिखा रहा हूं तो वीडियो को लाच तक देखते रहना कोई भी स्टेप मिस मत करना अगर कोई भी स्टेप मिस करेंगे तो शायद से कोई जानकारी आप से छुट सकती है तो इसलिए वीडियो को लाच तक देखते रहना अब ये हमने दोस्तों छोटे वाले पॉर्शन काट लिये हैं जो बैड के हमारे दूसरी और के पॉर्शन आएंगे तो उसी उसको हमने काट करके अभी एक जगा हम रख लेंगे उसके बाद हम जो हैं दोस्तों हमारा जो न नीचे वाला एरिया यानि जो आपका अंदर वाला एरिया होता है तो वो बोड़ उसके दो चारों तरफ हमें निशान लगाने लेना है ठीक है पायों की कटिंग के लिए हमें निशान लगाना है दोनों तरफ से ठीक है जितने जितने हमारे चोड़े पाएं हैं तो उतनी म और जिससे आपको proper जो है वो पता चल पाएगा तो थोड़ा जल्दी जल्दी में आपको दिखा देता हूँ थोड़ा time lapse करके आपको दिखा देता हूँ क्योंकि वीडियो ज्यादा लंबी हो जाएगी दोस्तों तो इसलिए वीडियो को में थोड़ा छोटा कर लेता हूँ time lapse करके तो उसमें आपको समझ भी आ जाएगा पूरा प्रोसेस का भी पता चल पाएगा ठीक है दोस्तों दोस्तों अब देख सकते हैं जो पाएगे उनपर लंधा लगाया जा रहा है ठीक है तो इस तरिके से उनको चहला है है तो इस तरीके सें आप पूरा उसको छील करके और सारे है एक साहत में क्योंकि जो रंधर लगाना है हमें सब एक साथ लगा लेना है ताकि हमें आगे कोई प्रोब्लम ये यांद बार-बार उनको चीनना पड़े तो सभी को एक सार जो है एक सा जो है वो कर लेना है एक जैसे कर लेना है तो इस तरीके से आप देख सकते हैं मैं पूरा प्रोसेस आपको दिखा रहा हूं तो इस टेप बाइस टेप आप देखते रहिए चीनना प्रोसे से लेखते हैं मैं तो जो सब्सक्षेटन फ्लेफ देखिवश्ण के लेखिप से लेख बाइस टेखिब देखिवश्या नाया है झाल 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 झाल